Hello everyone, good evening and welcome back to my new blog. तो जी वीडियो है वेडनेसडे इवनिंग की और बस बच्चों को ट्यूशन भेज के मैं सो गई थी थोड़ी देर के लिए। फिर उठने के बाद मैं आरू को ट्यूशन से ले आई थी और बस चेंज वगैरह करके और जो भी ये ब्लैंकेट वगैरह पड़े हैं ना बेड पे, इनको मैं उठा के रख देती हूँ एक बार, नहीं तो ये ऐसे पड़े रहे ना तो बड़ा आलस आता है इनको देख देख के। तो बस मैं एक बार अच्छे से बेड को ठीक कर दूँगी। और ये जो कपड़े चेयर पे पड़े हैं, वैसे तो ये कपड़े धोने भी हैं मेरे को, लेकिन फिर भी मैं एक बार इनको फोल्ड करके रख दूँगी। जब तक मैं इनको धोऊँगी तब तक तो ऐसे ही पड़े रहेंगे ना, तो ज़्यादा खलारा पड़ता है, इसलिए फोल्ड करके इसी चेयर पे रख दूँगी ना, तो इतने ज़्यादा दिखेंगे नहीं, इसलिए बस मैं इनको फोल्ड कर रही हूँ और देख रही हूँ अपने शाम के काम जो भी है। तो आज से मैं शुरू कर रही हूँ कि मैं छत पे जाके ना थोड़ी देर के लिए घूम के आऊँ और डेली का ये मेरा रूटीन बन जाए कि मैं थोड़ी देर सुबह शाम घूम लूँ। तो अभी तो मैं सुबह जा रही हूँ, लेकिन डेली नहीं जा पाती हूँ मैं, कई बार जल्दी उठ जाऊँ तो चली जाती हूँ और लेट हो जाऊँ तो वही है कि सुबह सुबह टाइम नहीं लगता, इसलिए मैं शाम को तो मैं सोच रही हूँ कि डेली ही रखूँ छत पे थोड़ी देर के लिए घूमना। और आज से कर रही हूँ चाय भी बंद शाम की, जो मैं एक टाइम लेती हूँ ना, ये भी मैं बंद कर रही हूँ। तो जी आ गया है आरू का दोस्त, लेकिन आरू का मूड बिल्कुल ख़राब है और मेरे से बात भी नहीं कर रहा है वो।
मैं आपसे मिल रही हूँ शाम के साढ़े पाँच बजे और आरू को मैं ट्यूशन से लेके आई ही हूँ अभी। और हाँ, और आज हुआ ये ना कि ये आरू मेरे से बात नहीं कर रहा है अच्छे से, क्योंकि क्या हुआ कि सुबह मैं ना इससे कुछ ज़्यादा ही मजाक कर रही थी और बातों ही बातों में मैंने इसको यूं ही हंसी मजाक में बस मैंने बोल दिया कि आज मैं तेरा फेवरेट लंच तो दे रही हूँ, लेकिन मैं ना तेरी वाटर बॉटल नहीं दूँगी और मैं नहीं दे रही हूँ वो तेरी वाटर बॉटल आज, तो वहीं पर ही पानी पी लेना। तो ना इसको ये कहता है कि मुझे मेरा लंच बॉक्स डालो या मत डालो, लेकिन पानी की बोतल ज़रूर होनी चाहिए बैग में, क्योंकि बार-बार मैम नहीं भेजती है और उसको खाने के साथ भी पानी पीना होता है और वैसे भी ये पानी पीता रहता है। तो मैं इसकी वाटर बोतल कभी भी भूलती नहीं हूँ और कई बार भूल भी जाऊँ ना तो जब मैं देखती हूँ ना, जब भी मैं स्कूल दे के आती हूँ उसको पानी की बोतल इसकी, क्योंकि स्कूल इतनी दूर भी नहीं है, पास ही है। तो तो आज हुआ ये कि मैं वैसे ही मजाक में बोला था और सच में मैं भूल गई इसकी पानी की बोतल देना। और फिर और वो मुझे दिखी कब है कि जब मैं स्कूल जा रही थी और फिर मैं जब किचन में गई थी, फ्रिज की तरफ मेरी नज़र गई ना, जब भी मैंने देखा कि इसकी पानी की बोतल रह गई। और फिर तो मतलब मैं मुझे इतना डर लग रहा था स्कूल जाने में भी कि जाते के साथ ही ये मुझे क्या बोलेगा, और मतलब काफ़ी डरी हुई थी मैं कि जाते के साथ ही एक तो मेरे से बात ही नहीं करता, बोलता तो क्या, लेकिन हाँ मेरे से बात, इसने पूरे रास्ते मेरे से बात नहीं की, बिल्कुल भी मेरे से बोला नहीं है और इसकी आँखें भरी हुई, लेकिन ये है कि ये ना रास्ते में कभी रोता नहीं है। और घर में आते के साथ ही बहुत रोया, बहुत ज़्यादा। और मैं इसको कह रही थी कि मतलब मैं जैसे मज़ाक कर रही थी, मैं तेरी पानी की बोतल देने वाली थी, लेकिन मैंने बस वो मज़ाक में बोला था। तो ये कहता है कि नहीं, आपने जानबूझ के मेरी वाटर बोतल मुझे नहीं दिया है, आपने जानबूझ के किया है, आप बोल रहे थे कि मैं नहीं दूँगी। तो बस अब ये इस बात को लेके बहुत अड़ा हुआ है, मान ही नहीं रहा है और कह रहा है कि पापा को आने दो और आ, मैं पापा से आपकी शिकायत लगाऊँगा। तो चलिए वो आते हैं तब देखूँगी कि आगे क्या होता है क्या नहीं होता है, मैं इसको कैसे समझा पाऊँगी, क्योंकि अब तक तो ये बिल्कुल चिढ़ा पड़ा है, अब तक तो ये मेरे से अच्छे से बात भी नहीं कर रहा है। तो वो आते हैं फिर देखते हैं आगे क्या होता है क्या नहीं होता है, फिर आपको बताऊंगी मैं।
तो इसके पापा के आने के बाद ना ये जैसे दोपहर को रोया था ना वैसे इतना तेज़ रोया और उनके साथ सारी बातें बताई। और बस उन्होंने भी मजाक मजाक में इसके आ, सामने मेरे को बोल दिया, एक दो बातें सुना दी और फिर मैं आ गई छत पे। और अब तो आरू भी थोड़ा सैड हो गया कि मेरी वजह से मम्मी को आ, मतलब पापा ने कुछ बोल दिया है। तो लेकिन मैं छत पे आ गई थी, उन्होंने तो वैसे मजाक में ही बोला था कि हाँ बहुत ज़्यादा ही रो रहा था ना तो उसको चुप भी करवाना था। तो बस मैं छत पे आके जो भी मैंने आज सोचा था ना कि मैं घूमूंगी कुछ देर के लिए, तो बस वही वॉक कर ली थी मैंने। और इवनिंग के टाइम देखती हूँ धीरे धीरे अगर रूटीन बन जाएगा ना तो फिर सही रहेगा। और आज से मैं चाय भी छोड़ रही हूँ, तो शाम के टाइम मैं ग्रीन टी ले लिया करूँगी। और पसंद तो मुझे बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन ये है कि ग्रीन टी ना मेरे पास पड़ी भी है काफ़ी दिनों की, तो बस सोच रही हूँ कि वो भी ख़त्म हो जाएगी। और
विवान कुछ बोलेगा?
गाय ये विद्वान का बच्चा है, बच्चा है। गाय से बच्चा है, बच्चा है ये, ये भी बच्चा है, ये भी बच्चा है, ये भी बच्चा है। जो मोटा बच्चा है, छोटा बच्चा है,
मोटा तो तू है, मोटा तो तू है।
पता है। ये सर वाला मोटा बच्चा है। मोटा होना तो अच्छी बात होती है। सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, लाइक कर देना गाइस, लाइक कर देना गाइस। हेलो गाइस, हम दोनों में से आपको कौन अच्छा लगा?
तो जी अब मैं आ गई हूँ शाम की चाय बनाने के लिए। और हुआ ये था कि आज आरू के पापा ना जल्दी आ गए हैं, तो बस उन्होंने आते के साथ तो चाय पीने के लिए मना कर दिया था कि अभी नहीं, थोड़ी देर में पीऊँगा। तो बस तो बस इतने मैं चली गई थी छत पे, थोड़ी देर घूम के आ गई हूँ। और अब मैं देख रही हूँ ग्रीन टी, और मैं देख रही थी इसकी एक्सपायरी डेट तो कहीं हो तो नहीं गई है।
लेकिन नहीं, अभी थी। तो बस मैं ग्रीन टी पीऊँगी और इनके लिए मैं चाय बना रही हूँ। मन तो मेरा बहुत कर रहा है चाय पीने का, क्योंकि ये रहता है ना कि जब मुझे ही बनानी होती है ना चीज़ें तो मन तो ललचाता है। हाँ लेकिन बस सोच रही है कि नहीं पीऊँगी तो नहीं ही पीऊँगी। और ग्रीन टी में ना मैंने थोड़ा सा लेमन डाल रही है, क्योंकि ऐसे ना मेरे से पी नहीं जाती, बहुत कड़वी लगती है। तो अगर मैं थोड़ा सा लेमन जूस डाल लूँ ना, फिर सही मेरे को लगती है, टेस्ट भी आता है। तो चाय पीने के बाद फिर मैं आ गई थी किचन में डिनर की तैयारी करने के लिए। तो यहाँ पे ना जैसे दो दिन पहले जैसे मैंने मिक्स वेज के पकौड़े बनाए थे ना, तो वही सब्जियाँ जो है वो थोड़ी थोड़ी पड़ी थी। जैसे दो गाजर थी, दो शिमला मिर्च थी, थोड़े से मटर थे और थोड़ी सी फूल गोभी थी। तो बस सोचा कि चलो पहले तो मैं दाल चावल बनाने की सोच रही थी ना, लेकिन ये था कि दिन में भी हमने चावल ही खाए थे, इसलिए बार बार चावल खाने का मन भी नहीं हो रहा था। और ये जो सब्जियाँ पड़ी थी ना, ये भी ख़राब हो जाती, मटर तो ना सूख ही गए थे। तो बस फटाफट मैंने इन सब्जियों को कट कर लिया है और मैंने सोचा कि चलो मिक्स वेज ही बना लेते हैं आज। तो इतने मैं सब्जियाँ कट कर रही थी, इतने मयंक ने बोला था कि मुझे कुछ खाना है बाहर का, मोमोज़ वगैरह। तो बस वो चला गया था लेने, क्योंकि आजकल ये जाने लग गया है ना। तो तो पहले तो क्या होता था कि कभी भी कुछ खाने का मन करता था तो इसके पापा से ही मंगवाना पड़ता था मुझे। लेकिन अब ये है कि कुछ लाना होता है तो ये खुद जाके ले आता है। और मोमोज़ ये ले आया था, अपने लिए लेके आया था एग रोल और हमारे लिए मोमोज़ लेके आया था। तो बस हम सबने ये खा लिए थे और फिर उसके बाद मैंने सब्ज़ी वगैरह बनाई थी और उसके बाद तो ना भूख भी नहीं थी, लेकिन ये था कि सब्ज़ी भी मैंने कट कर ली थी और बस थोड़ा थोड़ा तो डिनर के नाम का कुछ खाना ही था। और तब तक के ये होता है कि बच्चों को दस, साढ़े दस बजे तक ना भूख भी लग जाती है, चाहे कुछ ही खा ले। तो बस मोमोज़ खाते टाइम ना मेरा मजाक उड़ा रहे थे कि अभी तो थोड़ी देर पहले ग्रीन टी पी है और ये कह रही थी कि चलो अब मुझे ग्रीन टी पीनी है, बाहर घूमना है, थोड़ा मुझे पतला होना है, ये होना है, वो होना है। और बस ग्रीन टी पीते के साथ ही मोमोज़ आ गए तो मोमोज़ खाने लग गई हो। तो फिर ये है कि कभी कभी तो खाते हैं, रोज़ तो खाते नहीं है। वैसे भी मैं फ़ास्ट फ़ूड बहुत कम खाती हूँ और कभी कभी जब बच्चे लेके आते हैं ना तभी मैं खाती हूँ। वैसे मैं स्पेशली अपने लिए कभी भी नहीं मंगवाती हूँ। हाँ कहीं बाहर गए हैं तो फिर वो अलग बात है। तो चलिए आज तो मैंने खा ली है, लेकिन आगे से कोशिश करूँगी कि ना खाऊँ बाहर की चीज़ें या बहुत कम खाऊँ।
तो सब्ज़ी मैंने फ्राई कर ली है और थोड़ी सी और भी है, वो भी मैं कर ही रही हूँ। तो थोड़ी सी सब्ज़ी थी ना, ये ज़्यादा सब्ज़ी नहीं थी मतलब इतनी थी कि हाँ रात रात को ही मतलब पूरी ख़त्म कर दी थी हमने, बिल्कुल भी नहीं बची थी और बच्चों ने भी अच्छे से खा ली थी। वैसे तो ये गाजर और ये शिमला मिर्च बिल्कुल भी नहीं खाते हैं, लेकिन मिक्स वेज जब बनती है ना तो खा भी लेते हैं। और इनकी सब्ज़ी में बस थोड़ा सा ये रहता है कि मुझे सॉस देनी पड़ती है तो सॉस के साथ ये आराम से खा लेते हैं। तो बस साथ के साथ ही मैं इसकी जो ग्रेवी सी बनती है ना सब्ज़ी के लिए, वो भी मैं तैयार कर रही थी। तो मैंने डाल दिया था लहसुन, प्याज और टमाटर को एक साथ तेल में डाल दिया था। हल्का सा फ्राई करने के बाद फिर मैंने डाल दिया है उसमें पानी और पानी के साथ उसको अच्छे से पकाने के बाद फिर मैंने मिक्सी में इसको अच्छे से पीस लिया था और ऐसा पेस्ट बन गया था। और तड़का लगाने के लिए मैंने उसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल रहने दिया था, जीरा डाला और फिर इस पेस्ट को मैंने डाल दिया। अच्छे से पकाऊंगी इसको ड्राई मसाले वगैरह डाल के और फिर बाद में अपनी फ्राई की हुई सब्जियाँ जो है ना वो इसमें मैं डाल दूँगी। थोड़ी देर पकाने के बाद बस वो रेडी हो जाएगी और फिर साथ के साथ मैं रोटी लगाऊंगी। कई बार खाने में लेट हो जाते हैं तो कई बार खाना जल्दी ही बन जाता है। हाँ होता ये है कि अगर शाम के टाइम बच्चे कुछ खाने के लिए बाहर का ले आए ना तो फिर खाने के लिए तो लेट होते ही हैं, क्योंकि मन ही नहीं करता है फिर उठने का, खाना बनाने का, क्योंकि भूख नहीं लगती है ना तब तक खाना बनाने का भी मन नहीं करता है। और देखिए मसाला पक गया था, मैंने सब्ज़ी डाल दी है और ऊपर से मैंने डाल दी है कस्तूरी मेथी। सब्ज़ी भी रेडी है बस। साथ ही मैंने कट कर लिया था सैलेड और फिर मैंने बना ली थी रोटियाँ और यहाँ पर डिनर का काम हो गया था ख़त्म। और फिर ये था कि डिनर करने के बाद ना मुझे आज किचन की अच्छे से सफाई करनी थी। वैसे तो मैं रोज़ ही करती हूँ, लेकिन हाँ ये लेकिन ये रहता है कि जहाँ तक मेरा हाथ पहुँच पाता है ना टाइल्स तक, वहाँ तक ही मैं करती हूँ। और कंटेनर वगैरह जो है ना वो मैं किसी दिन अच्छे से सारे कंटेनर को खाली करके फिर मैं इनको अच्छे से वॉश करती हूँ। नहीं तो अगर मुझे बीच बीच में वैसे करने हो ना तो बस एक बार गीला कपड़ा लेके मैं इनमें मार देती हूँ अच्छे से बाहर बाहर से, और ये सही हो जाते हैं, साफ़ हो जाते हैं। और अंदर से तो वैसे भी साफ़ ही रहते हैं, लेकिन हाँ किस दिन अच्छे से धोने हो तो फिर टाइम निकाल के धो लेती हूँ इनको। तो बर्तनों की बास्केट मैंने खाली कर दी है और अब मैं धो रही हूँ बर्तन। और इन बर्तनों को मैं सोच रही हूँ कि साथ के साथ ही अरेंज करके रख दूँ, इनको बास्केट में ना डालूँ क्योंकि उसमें पहले से काफ़ी बर्तन पड़े हैं। और बर्तन धोने के बाद फिर मैं अच्छे से करूँगी किचन की सफाई।
तो जब भी मैं सफाई करने लग जाती हूँ ना तो बस सोचती हूँ कि साथ के साथ ये भी कर लूँ, वो भी कर लूँ, जो भी काम दिखते जाते हैं बस उनको ही मैं करते जाती हूँ। और बस मन ही नहीं मानता है कि चलो अब ये रहता है कि ना चलो ये काम कर रहे हैं तो एक काम और कर लेते हैं, कल के लिए सही रह जाएगा। और ज़्यादातर तो मैं यही सोचती हूँ कि सुबह के काम भी जो है ना थोड़े बहुत मैं करके ही सोऊं, ताकि अगले दिन के लिए सही रहे, मेरे को मतलब ज़्यादा काम ना पड़े। इसलिए मैं अच्छे से सफाई करने लग गई थी। और नीचे जो कंटेनर रख रखे हैं ना, चावल आटा जिसमें मैंने डाल रखा है, वो भी मैंने अच्छे से साफ़ कर ली थी। मतलब किचन को मैंने बिल्कुल क्लीन कर दिया था। और ये काम कभी कई बार जैसे हाथ लग जाता है ना साफ़ सफाई करने में, जब भी होते हैं वीक में एक या दो बार, तो वैसे मैं करती ही हूँ। लेकिन ये है कि कई बार मैं सोचती हूँ कि चलो आज ऊपर की सफाई कर लेती हूँ किचन की, और नीचे के जो कंटेनर वगैरह रखे हैं ना उनकी मैं बाद में करूँगी। पर ऐसा होता नहीं है, जब मैं ऊपर की सफाई करने लग जाती हूँ ना तो नीचे की भी कर ही देती हूँ फिर साथ के साथ। और ऐसे ही बस मैंने सारे ये जो जिसमें मैंने खड़े मसाले वगैरह डाल रखे हैं ना छोटे छोटे कंटेनर में, और इनका स्टैंड भी है साथ में, तो मैंने इसको भी अच्छे से साफ़ कर लिया था। साथ ही मैंने रख दिया दूध भी बच्चों के लिए, इनको दूध भी चाहिए होता है रात को सोते टाइम, और इनको क्या हम सारे ही लेते हैं रात को सोते टाइम तो दूध। तो बस इसमें मलाई जो है ना दूध में, उसको मैं इकट्ठा करके रख लेती हूँ, क्योंकि मलाई घर में कोई भी नहीं खाता है, तो उसका मैं इकट्ठा कर कर के बना लेती हूँ घी, और बस घी भी काम आ जाता है हमारे। और देखिए मलाई कितनी सारी हो गई है ना, पूरा ये जो बाउल है ना ये भर गया है, तो बस इसको भी मैं निकालूंगी एक दो दिन में। तो जी किचन के काम से फ्री होके अब मैं आ गई हूँ बाहर की डस्टिंग करने के लिए, और थोड़ी बहुत जैसे कि मैं डेली की डेली करती ही हूँ। तो आज बच्चों ने यहाँ पे खाना खाया था ना, तो इस वाले टेबल को भी काफ़ी गंदा कर दिया था। जब ये खाना खाते हैं ना तो काफ़ी सारा खाना वगैरह फैला देते हैं, सब्जी गिरा देते हैं, तो बस इसको भी मैं एक बार अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। तो खाना वाना सब हो गया है, अब बस मेरे को भेजना है आरू के दोस्त को, जो कि अभी भी खेल ही रहा था यहाँ पे। तो टाइम भी हो गया था जाने का, तो बस मैंने इसको भी बोल दिया है कि जाने के लिए। और इतने में ही बस इसके घर से भी फ़ोन आ ही गया था कि भाई विवान को भेज दो, तो ये भी जा रहा है अपने घर। और
तो जी डिनर हो गया है, सारे काम हो गए हैं और डिनर के बाद जो भी मेरे काम होते हैं ना वो मेरे को फटाफट करने होते हैं, क्योंकि आरू मेरा वेट कर रहा होता है सोने के लिए और इसने मेरे साथ ही सोना होता है।
और सबसे पहले घर में यही सोता है और जब भी मैं काम कर रही होती हूँ ना तो बार बार मुझे बुलाता है कि जल्दी आओ, मुझे नींद आ रही है, नींद आ रही है। तो बस जब मेरे काम नहीं हुए होते हैं ना तो पहले मैं इसको ही सुला लेती हूँ और फिर उसके बाद मैं काम करती हूँ और मयंक तो लास्ट में सोता है। तो बस अब मैं इसको सुला लूँगी और अब मैं आपसे मिलूँगी अपने नेक्स्ट व्लॉग में। तो तब तक के लिए bye bye and good night.